तो हेलो दोस्तों स्वागत आपका हमारे इस यूटूब चैनल टेक मेमोरी पर दोस्तों आज के इस वीडियो में आपसे हम बाते करेंगे कि आप किस तरह से वाटसप में अपने प्रोफाइल पर प्राइबिसी किस तरह से लगा पाएंगे जैसे होता कि हम लोग प्रोफाइल फोटो पर हम प्राइबिसी कैसे लगाते हैं वीडियो अच्छी लगेगे तो प्लीज सपोर्ट करिएगा वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा आए आगे बढ़ते हैं समझेंगे कैसे कैसे क्या करना है सबसे पहले हमें वाटसप अप्लिकेशन को ओपन करना है और ओपन करने के बाद हमारे सामने एक नयवाला पेज इस तरह से आ जाता है जैसा कि आप देख पा रहे हैं किनारे पर यहां पर तीन बिंदू दिखेगा हमेज तीन बिंदू पर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद एक आपसन दिखेगा सेटिंग का तो हमे एक option दिख जाएगा यहां पर एक option दिख जाएगा कि यहां पर चैट है notification एकाउंट बहुत सारी option है तो हमें account वाले option पर click करना है account वाले option पर click करने के बाद एक option आपको उपर दिखेगा privacy का privacy पर click करते हैं तो आपके सामने आप अपने lost privacy लगा सकते profile photo पर लगा सकते about पर लगा सकते बहुत सारी privacy है तो हमें क्या करना अपने profile photo पर privacy लगाना है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले profile photo पर click करेंगे अब यहां पर कुछ बाते आएंगे जिस पर आपको ध्यान देना होगा ठीक है मैं step by step बता रहा हूँ पहला everyone है यानि प्रते एक लोग आपका profile photo देख पाएंगे ठीक है जितने लोग आपका number save करेंगे वह देख लेंगे दूसरे है my contact मतलब आपके mobile में जितने mobile number save है न बस किवाल वही लोग देख सकते हैं पंजान लोग है वह लोग नहीं देख सकते हैं ठीक है तिसरा है my contact expected यदि आप इस पर क्लिक करते हैं और आप इसमें से check mark कर देते हैं कि यह यह लोग हमारी DP नहीं देख पाएंगे तो आप एसे करके आँसे write कर सकते हैं यह लोग आपकी DP नहीं देख पाएंगे ठीक है फिर से profile photo पर जाते हैं यदि आप चाहते हैं कोई न देख पाएं तो nobody पर क्लिक कर देंगे और back आजाएंगे तो आपका profile photo कोई नहीं देख पाएंगा तो कुछ यहां पर था जो मैंने आपको बताने का प्रयास किया दोस्तों मैं उमीद करूंगा कि आप वीडियो आपको